Hello everyone, this is engineer A K Sharma और आज हम पढ़ेंगे popular names of personalities part three. अगर आपने Part वन और पार्ट सेकंड नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Part वन और पार्ट सेकंड का link दिया है, आप उस link पर क्लिक करके Part वन और पार्ट सेकंड की वीडियोस देख सकते हैं। वेल, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं sports personalities from J&K। सबसे पहले जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं Sport पर्सनैलिटी दी गई हैं। सबसे पहले उनका नाम, किस स्पोर्ट्स से वो बिलोंग करते हैं, करंट टीम और उनकी क्या-क्या अचीवमेंट्स है, ये स्क्रीन पर दी है। सबसे पहले है मिथुन मन्हास, ये क्रिकेटर हैं। करंटली ये रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के असिस्टेंट कोच है। इनकी अचीवमेंट है ये आईपीएल में खेले हैं चेन्नई सुपर किंग्स से as an allrounder, Delhi Daredevil से और पुणे वॉरियर्स से। किंग्स इलेवन पंजाब के ये असिस्टेंट कोच भी रहे 2017 में। दूसरे हैं इशफाक अहमद, ये फुटबॉलर है, केरला ब्लास्टर टीम के ये असिस्टेंट कोच हैं। इनकी अचीवमेंट्स हैं league title, federation cup, Durand cup, India under 20 2003 में इन्होंने खेला है। तीसरे हैं महाराजुद्दीन वडू, ये फुटबॉलर हैं, हैदराबाद फुटबॉल क्लब के ये असिस्टेंट कोच हैं। इनकी अचीवमेंट है 4 टाइम्स विनर रहे हैं ये फेडरेशन कप के और आईएफए शील्ड के। 2 बार ये विनर रहे हैं नेहरू कप के 2007 और 2009 में। Vadu was the best right back in the Hero ISL during season 2। चौथे हैं परवेज रसूल, इनको आप सब जानते होंगे, ये क्रिकेटर हैं, जम्मू एंड कश्मीर टीम के ये कैप्टन भी हैं। आईपीएल में ये Pune Warrior, Sunriser Hyderabad, Royal Challengers Bangalore से खेल चुके हैं। ये सिलेक्ट हुए थे इंडियन क्रिकेट टीम में फॉर द जिम्बाब्वे टूर। इनको सबसे पहले चांस मिला बांग्लादेश के खिलाफ खेलने के लिए, जो कि हुआ था 15 जून 2014 को मीरपुर में। इन्होंने अपना पहला टी ट्वेंटी इंग्लैंड के खिलाफ खेला 2017 में, जिसमें इन्होंने इयान मॉर्गन को डिसमिस किया था, जो कि इनकी पहली टी ट्वेंटी इंटरनेशनल विकेट बनी। आगे बढ़ते हैं, शुभम खजूरिया, ये क्रिकेटर हैं, ये Jammu and Kashmir cricket team के राइट हैंड ओपनिंग बैट्समैन हैं। इन्होंने इंडिया अंडर 19 क्रिकेट टीम में 2013 में खेला। ये दूसरे क्रिकेटर थे जम्मू कश्मीर से जो ऐसा कर पाए। ये लीडिंग रन स्कोरर थे जम्मू और कश्मीर टीम से 2018-19 विजय हजारे ट्रॉफी में, जिसमें इन्होंने 236 रन बनाए 9 मैचों में। 2014-15 के पहले रणजी ट्रॉफी के मैच में, जो कि मुंबई के अगेंस्ट हुआ था, शुभम खजूरिया जी ने पहली इनिंग में 107 रन बनाए और दूसरी इनिंग में इन्होंने 78 रन बनाए। इनकी इस शानदार परफॉर्मेंस के लिए इन्हें मैन ऑफ द मैच भी दिया गया। शुभम खजूरिया जी ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में डेब्यूट किया था अगेंस्ट महाराष्ट्र इन नवंबर 2011। उस समय इनकी एज 16 वर्ष थी। अगले हैं राशिक सलीम डार, ये क्रिकेटर हैं। He became the third cricketer from Jammu and Kashmir to be picked in the Indian Premier League. ये मुंबई इंडियंस की तरफ से खेले। उस समय इनकी उम्र 17 साल बताई गई थी, लेकिन जून 2019 में बीसीसीआई ने इनको बैन कर दिया for 2 years following a disciplinary action with his birth certificate. He was also released by the Mumbai Indians ahead of 2020 IPL auction. आगे देखते हैं, चैन सिंह जी, ये शूटर हैं। Presently he is a part of Indian Army. He won bronze medal at the 2014 Asian Games in the men's 50 metre rifle three position event, जो कि इंचियोन साउथ कोरिया में हुआ था। इन्होंने इंडिविजुअल गोल्ड मेडल जीता सेवंथ एशियन एयरगन चैंपियनशिप में, जो कि कुवैत में हुआ। इन्होंने छह गोल्ड मेडल जीते, जिनमें से तीन इंडिविजुअल इवेंट्स में जीते और तीन टीम इवेंट्स में जीते 2016 साउथ एशियन गेम्स में, जो कि गुवाहाटी में हुए थे। चैन सिंह जी ने कंट्री को रिप्रेजेंट किया in the Rio Olympics in rifle shooting. आगे हैं सूर्य भानु प्रताप सिंह। ये काफी फेमस हुए जब इन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट करते हुए एशियन गेम्स 2018 में जकार्ता में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता 2017 वर्ल्ड वुशु चैंपियनशिप में, जो कि काजान में हुई थी। इन्होंने गोल्ड मेडल जीता 2016 साउथ एशियन गेम्स में, और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, इन्होंने रिप्रेजेंट किया था इंडिया को एशियन गेम्स 2018 जो कि जकार्ता में हुए, और वहां पर इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। ये थी जम्मू और कश्मीर की कुछ Sport Personalities. आगे देखते हैं कुछ और पर्सनैलिटीज जम्मू और कश्मीर से। सुभाष काक, ये इंडियन अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं। 2019 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनको पद्मश्री दिया गया, जो कि फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है इन इंडिया। 28 अगस्त 2018 को ये अपॉइंट किए गए थे prime minister science technology and innovation advisory council में। Archeo astronomy the astronomical code of the Rigveda, इस बुक में सुभाष काक जी ने प्रपोज किया है organisation of hymns in the Rigveda was dedicated by an astronomic code concerning the course of planets, length of solar year and lunar year, the distance between sun and earth. तो ये थी कुछ बातें सुभाष काक जी के बारे में। वेल, आगे बढ़ते हैं। सोनम वांगचुक, इनको तो सब जानते ही होंगे। ये इंडियन इंजीनियर हैं, इनोवेटर हैं और एजुकेशन रिफॉर्मिस्ट है। ये फाउंडिंग डायरेक्टर है students education and cultural movement of Ladakh के, जो कि फाउंड हुआ था 1988 में by a group of students, जो कि उनके अनुसार विक्टिम्स थे of an alien education system foiled on Ladakh. ये सिमोल कैंपस डिजाइन करने के लिए भी जाने जाते हैं, जो कि सोलर एनर्जी पर चलता है और इसमें कोई भी फॉसिल फ्यूल का यूज नहीं होता फॉर कुकिंग, लाइटिंग और हीटिंग। इन्होंने लॉन्च किया था operation new hope in 1994, a collaboration of government, village communities and the civil society government school system में रिफॉर्म्स लाने के लिए। इन्होंने इन्वेंट किया ice thupa technique that creates artificial glaciers used for storing winter water in the form of conical shaped ice heap. ये कुछ अवार्ड्स हैं जो कि सोनम वांगचुक जी को दिए गए हैं, जैसे global award for sustainable architecture 2017, Rolex award for enterprise 2016 में, रियल हीरोज अवार्ड 2008 में, Ashoka fellowship for social entrepreneurship 2002 में, रमन मैग्सेसे अवार्ड 2018 में। आगे बढ़ते हैं। ये आप देख सकते हैं आइस थूपा। आइस थूपा एक ग्लेशियर ग्राफ्टिंग टेक्निक की फॉर्म है दैट क्रिएट्स आर्टिफिशियल ग्लेशियर्स, जिनका इस्तेमाल सर्दियों में पानी स्टोर करने के लिए किया जाता है, which otherwise would go unused in the form of conical shaped ice heaps. गर्मियों में जब पानी की कमी होती है तो आइस थूपास का पानी पिघला कर क्रॉप्स को दिया जाता है। जैसे कि मैंने बताया कि आइस थूपास का इन्वेंशन सोनम वांगचुक जी ने लद्दाख इंडिया में किया and the project is undertaken by the NGO students education and cultural movement of Ladakh. इस काम के लिए 15 नवंबर 2016 को सोनम वांगचुक जी को रोलेक्स अवार्ड फॉर एंटरप्राइज दिया गया। ये आप देख सकते हैं आइस थूपास। आगे बढ़ते हैं।
स्क्रीन पर आप देख सकते हैं Simol campus, students education and cultural movement of Ladakh. इसके फाउंडर डायरेक्टर हैं सोनम वांगचुक जी। इसकी खासियत ये है कि माइनस तीस डिग्री सेल्सियस की भी सर्दी में ये स्टूडेंट्स को गर्मी प्रदान करता है। Led by Sonam Wangchuk, Simol has won the International Terra Award for Best Building in July 2016 at the 12th World Congress on Eastern Architecture in Lyon, France. Times the rammed earth big building located at Simol. तो ये आप देख सकते हैं सीमॉल का कैंपस आपकी स्क्रीन पर। आगे बढ़ते हैं और कुछ और पर्सनैलिटीज के बारे में जानते हैं। कैलाश नाथ कौल जी, ये Indian botanist, naturalist, agriculture scientist, horticulturist, plant collector और हर्पिटोलॉजिस्ट हैं। He founded India's National Botanical Research Institute जो कि लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। It was overtaken by CSIR in 1953। CSIR की फुल फॉर्म है Council of Scientific and Industrial Research. आगे हैं मोतीलाल मदन जी, ये इंडियन बायोटेक्नोलॉजी रिसर्चर हैं, वेटरनेरियन, एकेडमिक एंड एडमिनिस्ट्रेटर रहे। From 1994 to 1995, Motilal Madan ji served as Director Research of National Dairy Research Institute in Karnal. From 1995 to 1999, Deputy Director General Animal Science of the Indian Council of Agriculture Research. In November 2006, he became Vice Chancellor of the Pandit Deen Dayal Upadhyay Veterinary Science University, Mathura. He served as the Vice Chancellor of Dr. Panjabrao Deshmukh Krishi Vidyapeeth in Okhla. आगे बढ़ते हैं। उस्ताद अब्दुल रशीद खान, ये इंडियन वोकलिस्ट रहे of Hindustani music. As of 2020 he is the oldest person to have been conferred as Padma Award. इन्होंने अपनी लाइफ टाइम में बहुत से स्टूडेंट्स को ट्रेन किया and became regarded as a guru at the ITC Sangeet Research Academy, Kolkata. He was a member of the All India Radio Audition Committee, New Delhi and was awarded many time by reputed organisations including the prestigious title of Banga Vibhushan in 2015 by the government of West Bengal. ये कुछ अवार्ड्स और रिकॉग्निशन की लिस्ट हैं जो इनको प्रदान की गई। सबसे पहले है संगीत नाट्य अकेडमी अवार्ड जो कि 2009 में इनको दिया गया। पद्म भूषण 2013 में दिया गया। The oldest person ever to be conferred as a Padma award. Life time achievement award 2013 by the government of National Capital Territory. आगे हैं रमेश्वर नाथ को, ये इंडियन स्पाई मास्टर रहे और पहले chief of Indian External Intelligence Agency, the Research and Analysis Wing, RAW के चीफ रहे from 1969 to 1997. He also founded the Aviation Research Center and the Joint Intelligence Committee. ये थी जम्मू कश्मीर की कुछ बहुत ही important personalities. Well thank you very much. आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वेल, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल, लाइक कीजिए ये वीडियो और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।